हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे कि आप पा सकें लेटेस्ट अपडेट्स। Thank you.
Hello दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से Digital Tyari channel पर। मैं आपका फ्रेंड Shreyans Kothari आपके लिए लाया हूं मेंस लेवल का एक और क्वेश्चन Coding Decoding का। इस बार हमने कोशिश की है, कई सारे विद्यार्थियों ने हमें टच करने की कोशिश की कि सर लेवल थोड़ा आसान करिए। तो अभी जो इस बार का हमने लेवल रखा है, जैसे कि आप देख सकते हैं, आसान यानी इजी, इजी लेवल का एक क्वेश्चन आपके लिए लेके आए हैं हम लोग। आ, कोशिश करिए इसे आप करते हैं। तो मैं कुछ देर के लिए ये स्क्रीन आपके लिए खाली रखता हूं, जिससे कि आप इसे उस समय कुछ देर के लिए पॉज रख सकें, अपने मोबाइल का टाइमर ऑन कर सकें, स्टॉप वॉच, और ये पता लगा सकें कितना समय इस कोड को डिकोड करने में लगता है। हाँ जी दोस्तों, तो मुझे ऐसा लगा आपने इस क्वेश्चन का हल कर दिया होगा या शायद नहीं कर पाए होंगे, बट बहुत ज़्यादा समय लगना नहीं चाहिए था, क्योंकि जैसा मैंने कहा आपको, it was an easy question. Actually it is an easy question, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, मेंस लेवल का है, Coding Decoding की शुरुआती क्वेश्चंस में से एक है। चलिए चेक करते हैं, हमारा पूरा फोकस इस क्वेश्चन पे लेके आते हैं। अभी हमें करना क्या चाहिए मैंने आपको बता रखा है कई बार, लेकिन हम ये करेंगे कि हर बार आपको कुछ इनके बारे में बताते रहेंगे। इस वीडियो के माध्यम से आप देख पाएंगे कि Coding Decoding का ये जो नेक्स्ट लेवल क्वेश्चन है, इसके अंदर जो सबसे पहली चीज है वो है ऑब्जर्व। आपको ऑब्जर्व करना पड़ेगा कि एक्चुअली सेंटेंस क्या कहना चाह रहा है, ये कौन सी चीज पर फोकस देना चाह रहा है। दूसरी चीज, कॉमन ढूंढिए। सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे महत्वपूर्ण आपका पार्ट है कि आप कॉमन नहीं ढूंढेंगे आप कुछ नहीं कर पाएंगे। चलिए चेक करते हैं। कॉमन अगर मैं ढूंढूं, सबसे पहले हॉरिजॉन्टल कॉमन ढूंढा जाए, हॉरिजॉन्टली हमें क्या कहा गया है, तो मुझे ऐसा लगता है कि हमारे पास कुछ भी कॉमन नजर नहीं आ रहा है। जैसा कि हमने कहा, आपको यह ध्यान रखना है, जो आपका एल्गोरिथम हो वर्ड को चेक करने का, वो एक बहुत सिंपल तरीका होना चाहिए। एक बार अच्छे से सुन लें। सबसे पहले पहला लेटर, उसके लास्ट वाला लेटर, उसके बाद सेकंड लेटर और उसके बाद सेकंड लास्ट। रिपीट करता हूं, पहला, आखिरी, सेकंड और सेकंड लास्ट। इस क्वेश्चन में हमें देखना है कि जो वर्ड लिखे हैं क्या उससे कुछ हमें हासिल होता है। मुझे ऐसा लग रहा है ये जो ओ नजर आ रहा है इस पूरी लाइन के अंदर सिर्फ इसी वाले पार्ट में ओ है, यानी अगर मैं इस ओ को फोकस करूं तो ये ओ मुझे नजर आता है।
अगर इसी बात को देखूं तो ये जो L नजर आता है वो यहां नजर आता है और जो ये H नजर आता है ये यहां नजर आता है। मुझे ऐसा लग रहा है, जैसा कि बिल्कुल आपको भी लग रहा होगा, कि जो हमारा सेकंड लेटर है वर्ड का वो हमारा कोड का सेकंड लेटर बन रहा है। इसे हमेशा क्रॉस वेरीफाई करें। हमारे पास यहां पे दो ई अवेलेबल हैं और एक ओ अवेलेबल है। ऐसा ही आपको भी नजर आ रहा होगा कि दो ई अवेलेबल हैं और एक ओ अवेलेबल है। शायद अच्छे से समझ में आ रहा होगा आपको कि ये क्वेश्चन बहुत टफ लेवल पे नहीं था। सेकंड लेटर यानी कि जो हमारा डिकोडिंग वाला पार्ट है उसका सेकंड पोर्शन जो है वो बहुत ही आसानी से हमने निकाल लिया। अब हमें क्या करना है, हमें चेक करना है, हमें ये चेक करना है कि कॉमन क्या है। मुझे यहां पे देखिए एक 16 नजर आ रहा है, यहां एक और 16 नजर आ रहा है, यहां एक और 16 नजर आ रहा है। जरा चेक करें, एल से खत्म होने वाला प्ले है यहां पे, आई जिसके सेकंड में है वो है पिज्जा। यहां पे अगर मैं लिखता चला जाऊं पिज्जा और प्ले, और लास्ट वाले में एल से खत्म होने वाला फिर से आपको नजर आ रहा होगा प्ले है यहां पे। तो प्ले और पिज्जा के लिए 16 है हमारे पास। इसी तरीके से अगर मैं Coding Decoding को देखूं जो कि स्टार्टिंग लेटर है तो आपको ये नजर आएगा यहां पे एक 20 है और यहां पे भी एक 20 है। ये 20 सिर्फ दो बार है। इसको अगर मैं चेक करता हूं तो मुझे नजर आता है H से बीच में जिसके है वो है T, यानी कि टी एच ई द के लिए 20 है। इसी प्रकार से A जो है टेस्टी के लिए भी है और मेक के लिए भी है, और यहां हमारे पास दो ए हैं, तो हम यहां लिख सकते हैं टेस्टी स्लैश मेक। इस दोनों में से एक, किसी एक के लिए 20 होगा। अगर इस बात को अच्छे से समझूं और मैं समझूं कि P के लिए 16 आ रहा है, T के लिए 20 आ रहा है, जरा सोचिए अल्फाबेटिकली ऑर्डर अगर हम बात करें तो हमारे पास एक वर्ड होता है A G O T Y, ईजोटी। ईजोटी की अगर मैं बात करूं दोस्तों तो ये 5, 10, 15, 20 और 25, ये अच्छे से आपको पता होगा कि EGOT very important formula for any coding decoding. तो अगर आपको नजर आ रहा है तो टी ट्वेंटी पे नजर आ रहा है, ये तो सभी को नजर आ रहा है। एबीसीडी की अगर हम बात करें L M N O P, O आता है 15 पे तो पी आ जाता है 16 पे। बिल्कुल सही सोच रहे हैं आप लोग दोस्तों कि यहां जो हमारा फर्स्ट लेटर है उसके इक्विवेलेंट जो हमारा नंबर है वो आ रहा है। तो अगर मैं कहूं आपको कि इस लाइन को वेरीफाई करना है तो अब जरा देखिए दोस्तों, हमारे पास L यानी कि 12, H यानी कि 8 और G यानी कि 7, 8, 7 और 12 बिल्कुल अच्छे से नजर आ रहा है हमें। यानी हमारा जो फर्स्ट लेटर है कोड का वो भी हमें प्राप्त हो गया है। अब सिर्फ बच जाता है दोस्तों आखिरी वाला जो वर्ड का एलिमेंट है, यानी कि ये 18, ये 5, ये 25। इसे अगर मैं गौर करूं तो मैंने ऐसा पाया 25 यहां भी है और 25 यहां भी है, इसको और एक आध चीज 25 यहां भी हमने देखा। ये 25 आया है L यानी कि प्ले के लिए, और ये 25 आया है 20 यानी कि टेस्टी के लिए। आपको नजर आ रहा होगा ये 25 इस Y के लिए हो सकता है, ये 25 इस Y के लिए हो सकता है। क्रॉस चेक करना है हमें Y, T और W। Y आता है दोस्तों 25 पे, T आता है 20 पे और ये आता है 23 पे, जो कि आपको फिर से यहां पे नजर आ रहा है। यानी दोस्तों हमारे को जो एलिमेंट मिले हैं अब बहुत ही क्लियर हो गए हैं। प्ले के लिए 25 है यानी कि Y वाला जो है 25 में जा रहा है, T 20 है और W 23 है। दोस्तों अगर मुझे कहा जाए कि डिजिटल का कोड हमें फाइंड करना है तो मुझे लगता है D के लिए 4 लगाना है, L चूंकि याद करना के तरीका हमारे पास E जो T है, J K L 10 11 12 यानी ये आ जाएगा 12 पे, और सेकंड लेटर है हमारा I, तो हमारा डिजिटल का कोड हो जाएगा 4I12। और अगर हम तैयारी की बात करें तो हमारे पास T आता है 20 पे, ये तो सामने नजर आ रहा है, I, I J यानी कि 9 10, तो ये पीछे 9 आ गया, सेकंड लेटर जो हमारा Y रहेगा ये हो जाएगा। तो दोस्तों हमने देखा यहाँ पे एक और टाइप की कोडिंग और उससे हमने इस Digital Tyari की कोडिंग को भी हमने निकाल लिया। तो दोस्तों इसी प्रकार के मेंस के क्वेश्चन बहुत जल्दी आपके पास आएंगे और अगला क्वेश्चन इतना आसान नहीं होगा, ये मेरा वादा रहा दोस्तों। इसी तरीके से आप प्रैक्टिस करते चले जाइए। अच्छा लगा है आपको वीडियो तो लाइक जरूर करिए और साथ ही साथ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल आइकन को प्रेस करेंगे अगर तो आपको इस प्रकार के और बहुत सारे वीडियोस जैसे ही हमारा लेटेस्ट अपडेट होगा वो आपके मोबाइल पे बिल्कुल आपको नोटिफिकेशन के साथ पता चल जाएगा। Thank you.